Hello my dear viewers, as you know we have started the series of assertion and reasoning based questions for CBSE class 12 computer science. In our previous video we have discussed the assertion and reasoning based questions of functions और उससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था 100% वर्किंग ट्रिक क्या है इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। I hope ये वीडियोस आपने बहुत अच्छे से देख ली होंगी और लाइक भी कर दिया होगा। अगर नहीं देखा है नो प्रॉब्लम, इस आई बटन पर क्लिक कर लीजिए, आपको वो वीडियो के लिंक्स मिल जाएंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं assertion and reasoning based questions of stack in Python. तो this is Swati Chawla, your educator and mentor. एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने इस प्यारे से चैनल पर। तो बिना देरी किए करते हैं वीडियो की शुरुआत। But before starting this video, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सिर्फ वीडियो से कर कर चले जाते हो, चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हो, ऐसे तो काम नहीं चलेगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आ जाए दिल खोल करके अपना प्यार इस वीडियो को जरूर दीजिएगा। और वो आपको पता ही है कैसे देना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस एक लाइक, एक कमेंट और एक शेयर इस वीडियो को जरूर देना। तो now without any delay let's get started. Now let's start with our very first question, that is question number 1. Consider push and pop operation of stack. Push operation is used to insert an element into stack और pop function से या pop operation से हम क्या करते हैं, element को delete करते हैं from the top of the stack. उसके बाद यहाँ पर आपको टू स्टेटमेंट्स गिवन है, एक में है assertion और एक मेरे को गिवन है रीजन। तो पहले हम assertion statement का रीड आउट करते हैं, क्या कह रहा है। Program should check for overflow condition before executing push operation. देखो मेरे पास पुश और पॉप दो ऑपरेशंस हैं, प्लस मेरे पास एक ओवरफ्लो कंडीशन होती है, एक अंडरफ्लो कंडीशन होती है। ओवरफ्लो मीन्स लाइक आप लोगों के घर में पानी की टंकी है ना, अगर उसमें पानी फिल हो जाए ओवरफ्लो होने लगती है, ठीक है, तो that means ज़रूरत से ज़्यादा पानी भर गया उसमें। तो इसी तरीके से अगर मैं अपने Stack में uh, जितनी मेरी मेमोरी लोकेशन है उससे ज़्यादा एलिमेंट्स इंसर्ट कराना चाहूँ तो मेरे पास कौन सी कंडीशन हो जाएगी, ओवरफ्लो कंडीशन। और अंडरफ्लो क्या होता है कि अगर मेरा जो Stack है वो एम्प्टी है और उसमें से मैं अपने एलिमेंट्स को डिलीट करना चाह रही हूँ, एम्प्टी Stack में से एलिमेंट डिलीट नहीं हो सकते हैं, तो उस टाइम पर वो आपकी कौन सी कंडीशन होगी, अंडरफ्लो। तो assertion क्या कहते हैं, program should check for overflow condition before executing push operation. Similarly check for the underflow before executing pop operation. देखो चाहे मैं पुश ऑपरेशन करूं चाहे मैं पॉप ऑपरेशन करूं, मुझे ओवरफ्लो और अंडरफ्लो की कंडीशन को चेक करना होता है। जबकि Python में देखो वैसे क्या होता है कि जो आपकी ओवरफ्लो कंडीशन है वो बहुत रेयर चांस होते हैं कि आए, क्योंकि मैं Stack में अपना साइज नहीं देते हैं इसमें, और अगर मेरे पास जो मेमोरी लोकेशन है वो एकदम फुल है फिर मैं एलिमेंट इंसर्ट कर रही हूँ तो वहाँ पर मेरे पास ओवरफ्लो कंडीशन का एरर अकर होगा।
आप आजकल के जो आपकी टेक्नोलॉजी एडवांस है, लैपटॉप में काफ़ी ज़्यादा उसमें मेमोरी है, तो फिर ओवरफ्लो कंडीशन के चांसेस बहुत रेयर रहते हैं। और रीज़न क्या कहते हैं, in stack underflow means there is no element available in the stack, while overflow means no further element can be pushed into the stack, right? अब ऑप्शंस देखते हैं कि assertion ट्रू, रीजन फॉल्स, ये सारी चीज़ें मुझे गिवन है। अब अगर मैं assertion पर आ जाऊँ, ओवरफ्लो कंडीशन चेक करनी है, बिल्कुल, और ये assertion स्टेटमेंट मेरे पास क्या है, ट्रू है। रीजन क्या कहता है, underflow means there is no element available in the stack और ओवरफ्लो मींस एलिमेंट हम फर्दर पुश नहीं कर सकते। रीजन भी करेक्ट है। अब मुझे ये देखने की जो रीजन है वो क्या करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या फिर नहीं है assertion का। तो ये दोनों स्टेटमेंट्स मेरी आपस में लिंक हैं, तो दैट मीन्स बोथ assertion भी और रीजन भी दोनों स्टेटमेंट्स ट्रू हैं and reason is the correct explanation of A. Now next is question number 2. Assertion statement मुझे गिवन है, stack is a linear data structure that follows on, uh, that works on the principle of first in first out. ये मेरे पास दो Data Structures हैं, Stack and Queue। वैसे तो काफी सारे Data Structures हैं, क्यू आप लोगों के करिकुलम में इस सेशन के लिए डिलीट हो चुका है, Stack सिर्फ मेरे पास है। और जहाँ तक मुझे ध्यान है तो जो Stack है मेरा वो किस प्रॉपर्टी पर वर्क करता है, LIFO property. LIFO means last in first out, right. अब what does this mean, last in first out LIFO? Marriage पर गए हो खाना खाने, किसी की भी मैरिज पर, वहां पर प्लेट्स रखी होती है, एक के ऊपर एक, डिनर करते हैं ना, एक के ऊपर एक प्लेट्स रखी होती हैं, वो किसकी फॉर्म में होती है, Stack की फॉर्म में। और अगर आप हमारे शरारती शरारती बच्चे नहीं हो, बहुत सीधे साधे से व्यूअर्स हो, तो क्या करोगे, जो सबसे ऊपर वाली प्लेट होगी वही हम उठाएंगे, ठीक है। ऐसा तो है नहीं हाँ, मतलब टेन ट्वेंटी प्लेट्स ऊपर है फिर मैं नीचे से प्लेट निकाल रही हूँ, वो तो गिर जाएंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, लास्ट इन फर्स्ट आउट, एक के ऊपर एक के ऊपर एक प्लेट्स रखी, तो जो लास्ट में मैंने रखी है सबसे पहले हम उसको रिमूव करेंगे। तो वो आपका कौन से प्रॉपर्टी पर वर्क करता है, last in first out. Stack is based on the LIFO property. तो दैट मीन्स जो मेरे को assertion स्टेटमेंट गिवन है दिस इज इनकरेक्ट। अब हम आ जाते हैं रीजन वाली स्टेटमेंट पर। रीजन क्या कहता है, the stack is created with the help of a list with some restrictions, it manages a pointer called stack pointer. क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि एक Stack पॉइंटर होता है मेरे पास, that will increase और decrease by 1 if an element is entered or removed from the stack respectively. Means अगर मैं एलिमेंट को इंक्रीज कर रही हूँ तो अपने पॉइंटर को इंक्रीज कर, uh, sorry, if I am inserting the element तो मैं अपने पॉइंटर को इंक्रीज कर दूंगी, और अगर मैं एलिमेंट को डिलीट कर रही हूँ तो अपने पॉइंटर को एक डिक्रीज कर दूंगी। उससे मुझे लोकेशन भी पता लग जाएगी, मेरे एलिमेंट का इंडेक्स पता लग जाएगा। तो ये स्टेटमेंट मेरी क्या है, करेक्ट है। अब ऑप्शन देखो जहां पर लिखा हो assertion is false and reason is true, तो दैट मीन्स जो करेक्ट आंसर है that is option B, assertion is false but reason is true.
Now next is question number 3. Assertion क्या कहता है? A long list does not exist. This is incorrect statement because मैं अपने Python में कितनी भी बड़े लिस्ट को एंटर करा सकती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। रीजन क्या कहता है? If a list contains many elements then to enter such long list we have to split the list across several lines. तो what does this mean here कि अगर मेरे पास बहुत बड़ी लिस्ट है मैं उसको मल्टीपल लाइंस में स्प्लिट कर सकती हूँ। This statement is correct. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Assertion is false but the reason is true. Now next is question number 4. इसमें जो हमारे पास assertion statement है that is a stack is a linear data structure that stores the elements in first in first out order. इसमें जो इस स्टेटमेंट में मेरा फर्स्ट पार्ट है that is correct कि जो Stack है मेरा this is a linear data structure, but जो सेकंड पार्ट है this is incorrect कि that stores the element in first in first out order. This is incorrect because जो Stack है मेरा this is based on the LIFO property that is last in first out. तो जो assertion की स्टेटमेंट हो गई this is incorrect. Reason क्या कहते हैं? New element is added at one end and element is removed from that end only. This is true because stack में मेरे पास एक ही एंड होता है and that end is known as the top of the stack. अगर मुझे एलिमेंट को इंसर्ट करना है तो भी हम टॉप ऑफ द Stack पर करेंगे। If I want to remove the element तो रिमूव भी हम कहाँ से करेंगे? From the top of the stack. तो correct answer is assertion is false but reason is true, that is option D. Now next is question number 5. इसमें हमारे को जो assertion statement given है that is push removes the element from the stack. Uh, this is incorrect because अगर मुझे एलिमेंट को रिमूव करना उसके लिए मेरे पास कौन सा फंक्शन है? पॉप फंक्शन। तो पुश से हम एलिमेंट को रिमूव नहीं कर सकते। This is incorrect. Reason क्या है? The time complexity of push is order of 1. This is correct कि अगर मुझे पुश ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो ऑर्डर ऑफ 1 एक ही टाइम पर मैं उसमें एलिमेंट को इंसर्ट कर सकती हूँ। तो correct answer is assertion is false but the reason is true, that is option D is correct. Now next is question number 6. इसमें हमारा जो assertion statement है that is कितने भी हमारे कॉम्प्लेक्स अरिथमेटिक ऑपरेशंस हो उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं अपना पॉलीस्ट्रिंग्स में। This is correct. Reason क्या कहते हैं? Example of stack application is reversal of a given line. कि जो अगर मुझे लाइन को रिवर्स करना हो तो with the help of stack I can do this. This is the application of stack. Now see, assertion is also, uh, assertion is true, reason is also true, but ये दोनों स्टेटमेंट्स आपस में लिंक नहीं है, इंडिपेंडेंटली तो दोनों करेक्ट हैं। तो assertion and reason both are true but reason is not the correct explanation of A.
Now next is question number 7. Assertion क्या कहता है? Stack and queue are linear data structures. This is correct. Stack भी और queue भी दोनों मेरे पास कौन से हैं? Linear data structures हैं। बट रीजन क्या कहता है? List, tuple, dictionaries are Python built in linear data structures. Reason भी करेक्ट है कि जो आपके लिस्ट, टपल्स, डिक्शनरी है ये आपके Python के built in linear data structures हैं। ये स्टेटमेंट भी आपकी क्या है? करेक्ट है। तो assertion भी ट्रू है, रीजन भी ट्रू है, but reason is not the correct explanation of A. Reason तो क्या होता है कि stack and queue both are linear data structures because they store the element in linear और या फिर सीक्वेंशियल मैनर, तो तब वो उसका करेक्ट रीजन होता। बट here both independently तो दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, but reason is not the correct explanation of A. So that is B option is your correct answer. Now next is question number 8. Assertion statement is LIFO is a technique to access data from queues. This is incorrect. अभी हमने पढ़ा कि stack is based on the LIFO property, whereas जो queue है this is based on the FIFO property. तो assertion तो मेरे पास क्या हो गया? Incorrect. That means false. और reason क्या कहता है? LIFO stands for last in first out. This is correct. LIFO की full form क्या है मेरे पास? Last in first out. The correct answer is option D, that is assertion is false but the reason is true. Now next is question number 9. Assertion क्या कहता है? The element in stack is removed from the top. This is correct. Top end से हम element को क्या कर सकते हैं? Remove कर सकते हैं. And reason is the process of removal is called pop. अगर मुझे element को remove करना है, इस process को हम क्या बोलते हैं? Pop. दोनों statements भी correct हैं and reason is the correct explanation of A. So the last question is question number 10. Assertion क्या कहते हैं? An error occurs when one tries to delete an element from an empty stack. This is true. कि अगर मेरे पास कोई empty stack है उसमें से मैं element को delete कर रही हूँ तो मेरे पास error occur होगा, definitely होगा। और reason क्या कहता है? This situation is called an inspection. This is false because if I want to if I'm trying to delete the element from an empty stack, तो मेरे पास जो सिचुएशन है, जो कंडीशन आएगी, that is known as the underflow case. तो मेरे पास assertion is true but the reason is false. So that's all for this video. I hope सारे के सारे concepts एकदम crystal clear हो गए होंगे. But if still you are having any doubt, you can write it in the comment section. And if you like my video, do press the like button and share your views in the comment section. तो मिलते हैं next video में एक नए topic के साथ. Till then, keep watching, keep smiling, keep studying. Thank you.